national khabar, सब पर नजर।
हेलो दोस्तों, मैं बहुत दिन से सोच रहा था ह्यूमन वॉइस होती क्या है, आती कहाँ से और जाती कहाँ है। आज हम अपने गेस्ट से बात करने से पहले मैं आपको उनके बारे में कुछ चीज़ें बताना चाहता हूँ। वो एक पब्लिक स्पीकर हैं, बच्चों को उनके करियर में हेल्प करते हैं, एज वेल एज वो एक Singer हैं। ज़्यादा समय ना लेते हुए मैं आपको बता दूं, कम समय में हम ज़्यादा चीज़ें जानते हैं और आइए उन प्लीजेंट पर्सनैलिटी से हम बात करते हैं। सबसे पहले thank you so much sir, आपने अपना इतना कीमती समय दिया जो मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है।
बिल्कुल, thank you so much. आप ने एक ऐसा टॉपिक लिया है जिसको समझाने में बहुत वक्त लगता है and this is a research based topic, but definitely मैं कोशिश करूँगा कि इस ओशियन को, इस सागर को गागर में भर सकूं और कम वक्त में मैं ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें आपको बता सकूं। तो देखिए, आपने तीन बातें कही, एक कहा वॉइस, एक कहा स्पीच, एक कहा सिंगिंग।
वॉइस, स्पीच, singing,
ठीक है, अब overall these three things are different.
okay,
सबसे पहले हमें वॉइस को भी समझने से पहले ये समझना पड़ेगा कि वॉइस ओरिजिनेट कैसे होती है। इसके कुछ रीजंस हैं, क्योंकि जब आप कहीं पे कंफ्यूज होंगे या कहीं पर कंजेस्टेड फील करेंगे तो आपको ये आइडिया लग जाएगा कि मेरे कौन से बॉडी पार्ट पे मैं काम करूं। इसीलिए ही ये बायोलॉजिकली समझना ज़रूरी है, वरना मैं इस चीज़ को नहीं एक्सप्लेन करता। देखिए, हमारे पास चार चीज़ें हैं। One is actuator.
okay,
Actuator is a supply of your breathing, of your air. उसके बाद में आता है vibrator.
vibrate,
Vibrator is your vocal cord. मैं धीरे धीरे सारी चीज़ें आपको बताऊंगा कि किसके पीछे क्या चीज़ें छुपी हुई हैं।
okay, वो
One is actuator, second is the vibrator, third is the resonator.
the vibrator,
Resonator means resonance, गूंज।
okay,
जिस चीज़ को हम बोलते हैं कि कोई चीज़ गूंज रही है, जैसे कि voice.
voice,
Now last thing is what? Articulator.
okay,
Articulator is the final step. क्या होता है कि लोग ये कहते हैं मैं बोल नहीं पा रहा, या मैं ठीक से नहीं बोल पा रहा, या मैं अच्छा नहीं बोल पा रहा। ये एक जनरल टर्मिनोलॉजी है, बट आपकी कौन सी प्रॉब्लम आपके कौन से सेक्शन से रिलेटेड है ये आप नहीं जान पाते हैं। अब देखिए, मैं आपको बताता हूँ। अब मैंने बात करी एक्चुएटर की। एक्चुएटर क्या होता है? लंग्स से जनरेट हुई एयर डायफ्राम तक पहुंची, डायफ्राम में आप थोड़ी देर इसको स्टोर करते हो और बाहर निकाल देते हो। उसके बाद में ये फ्लोट करती है हमारे वाइब्रेटर पे।
okay,
vibrator क्या है? अब मेल्स में क्या होता है, ये एडम्स एप्पल है। आप ये देखोगे कि गले के बीच में एक आपका वी बना हुआ है, उठी हुई जगह।
एक आपका वी बनाया,
गर्ल्स में ये नहीं होती है अमूमन, ज़्यादातर नहीं होती है, होती भी तो स्लाइटली।
मेल्स में एडम्स एप्पल है। पहचान के लिए बता रहा हूँ, इस एडम्स एप्पल के ठीक पीछे हमारा वॉइस बॉक्स है।
Okay.
And वो larynx, larynx is a section, जैसे किसी भी चीज़ में बंधी हुई कोई चीज़ होती है वो है लैरिंग्स।
Okay.
लैरिंग्स के अंदर है वॉइस बॉक्स के अंदर लैरिंग्स, लैरिंग्स के अंदर vocal cords.
Vocal cord.
Vocal cords से हमारी हवा पास होके हमारे फैरिंग्स एरिया में जाती है। अब फाइनल स्टेप जो मैं आपको बता रहा हूँ, हमारे इस एडम्स एप्पल से लेके यहाँ तक, this is the resonator.
Okay.
Resonator यानी यहाँ पे आवाज़ का काम शुरू होता है।
शुरू हो जाता है।
जैसे ही वो लिप्स तक, टंग तक आता है, हमारा आर्टिकुलेटर एक्टिव हो जाता है।
ओके।
जो भी मैं बोल पा रहा हूँ, that is the clarity of the voice and originated from my actuator and in between it is getting modified.
Okay. Actually modify.
ठीक है, अब ये आपने जल्दी में ये समझ लिया कि बायोलॉजिकली कैसे एक्टिवेट होता है। अब कहानी सारी आ जाती है कि जब आप किसी वॉइस पे काम करते हो तो किसी के साथ प्रॉब्लम है कि वो स्टैमरिंग कर रहा है।
हम्म। हम्म।
आपने देखा होगा जैसे बोलते हैं कहीं पे अटक जाते हैं, ठीक है।
अटक जाते हैं, रुक जाते हैं।
क्या आपको ये फैक्ट पता है कि सिंगिंग एंड स्पीच में जो हमारे ब्रेन के जो पार्ट्स इन्वॉल्व होते हैं वो एंटायरली डिफरेंट होते हैं?
ओके।
मीन्स मेरा कहने का मतलब ये है सिंपल लैंग्वेज में कि एक अच्छा बोलने वाला ज़रूरी नहीं है कि अच्छा गाए, और एक अच्छा बहुत अच्छा गाने वाला ज़रूरी नहीं है अच्छा बोले, क्योंकि दोनों केसेस में हमारे ब्रेन के जो पार्ट्स हैं वो डिफरेंटली यूज़ होते हैं।
ओके। ज़रूरी नहीं है। अच्छा बोले।
यानी सब चीज़ें कॉमन नहीं है, कुछ चीज़ें कॉमन हो सकती हैं।
Okay.
एक अच्छा स्पीकर जिसको बोलना है वो अपने स्पीच पे काम करेगा, Speech की एक्सरसाइज होती हैं।
Hmm. Yes.
एंड एक Singer जिसको सिंगिंग करनी है या सिंगिंग करना चाहते हैं कोई भी, वो अपनी सिंगिंग एक्सरसाइजेस पे काम करेंगे, right. We should not mix the two things.
Okay.
तो अब हमारे लिए एक चीज़ सिंपल हो गई है कि हमारा टारगेट क्या है। Are we targeting to the singing career और are we targeting to the good speech, right?
Good speech और good speaker.
Maybe you can be a motivator, public speaker. और हमारे रोज़मर्रा की ज़िंदगी में भी अच्छी स्पीच एंड कम्युनिकेशन बहुत ज़रूरी है। तो ये हमने समझा। क्या है कि when we breathe, आधे लोगों को, I would say not आधे लोग बट 90% लोगों को प्रॉपरली ब्रीदिंग लेनी ही नहीं आती।
ओके.
जो मैं बोल रहा हूँ ना, गाड़ी में फ्यूल, उसके बिना गाड़ी नहीं चलेगी, वो without injecting the fuel they want to speak.
Hmm. Breathing. Okay.
ज़्यादातर लोगों को मैंने देखा है। सबसे पहले आपका पहला काम क्या है, आपको ब्रीदिंग करनी है।
Okay.
अब देखिए, आप जैसे ही ब्रीथ करोगे प्रॉपरली, अगर आपने की है, आपके ब्रेन को ऑक्सीजन जाएगा, गया, आपको ऐसा लगा कि हाँ जीवन अच्छा है, अगर प्रॉपरली आप सांस ले रहे हो तो।
हम्म।
सबसे पहले right amount of fuel means your breath should be in. तो एक्चुएटर को आपने एक्टिवेट किया, एक्चुएटर, ठीक है।
एक्टिवेट किया।
सेकंड मैंने क्या बताया था आपको? वाइब्रेटर।
वाइब्रेटर।
वाइब्रेटर में क्या था, मैंने बताया था आपको वोकल कॉर्ड्स थे।
हम्म।
अब वोकल कॉर्ड्स कहाँ है? बहुत कॉम्प्लेक्स फॉर्म में लैरिंग्स के अंदर है।
लिरिक्स करना।
तो अमूमन ऐसी बात है कि वहाँ पे कफ भी होगा, कंजेशन भी होगा, प्लस जो हम खा रहे हैं हम वहीं से खा रहे हैं, सब कुछ वहीं है।
हाँ।
तो क्या हमें उस वाइब्रेटर को क्लीन नहीं करना है?
करना है ओके।
यहाँ पे कौन सा पार्ट आता है? हाइजीन।
हाइजीन का पार्ट।
आपको प्रॉपरली अपने माउथ को वॉश आउट करना है, जितनी बार आप कर सके उतनी बार करना है, हर बार फूडिंग के बाद करना है, राइट?
वॉश आउट करना। ओके।
ताकि आपकी ये जो इस एरिया में जितना भी कंजेशन है that should be going, that should be clear.
Clear. Okay.
उसके बाद मैंने आपको क्या बताया था? उसके बाद मैंने आपको बताया था रेजोनेटर।
Resonator.
Resonator का काम है इस जब भी वॉइस बन गई, यहाँ से वॉइस बन गई, एक पर्टिकुलर वेवलेंथ में वो आगे जा रही है, अब वो रेजोनेट भी तो करनी है। अब मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूँ, कैविटी।
कैविटी. हाँ।
कैविटी मतलब,
कैविटी मतलब जहाँ पे कुछ दांत में हमारे लग जाता है ऐसा।
ओह मीन्स ये तो आप वो बता रहे हैं जो सबको पता ही है। मैं आपको एक कैविटी का एक फॉर्म दे देता हूँ।
हाँ। अच्छा।
कैविटी का मतलब होता है खोखलापन।
क्या बात कर रहा हूँ।
हाँ, और कुछ खोखलापन अच्छा भी होता है।
Okay.
कैसे? दांतों में नहीं।
Okay okay.
देखिए, होता ये है कि कैविटी मीन्स हमारे इस स्कल के अंदर कैविटीज़ हैं, कुछ खाली जगहें हैं।
Okay. Okay.
जैसे आप इसको करोगे तो आपके पास पता लगेगा आपको कहाँ कहाँ पे खालीपन है। इस एरिया के पास आपका खालीपन है।
Okay.
आपका रेजोनेटर रेजोनेंस कैसे बन रही है, वहाँ पे कुछ कुछ खाली चीज़ें हैं, तो वहाँ पे हवा का दबाव, प्रेशर चेंज होता है, तो वो खालीपन के कारण ही है और ये अच्छी चीज़ है।
खाली चीज़ है। अच्छा।
आपको जब रेजोनेटर को एक्टिवेट करना होता है तो सबसे पहले आपको याद रखना है कि आपकी जो वॉइस है वो क्या उस कैविटी के अंदर प्रॉपरली मूव कर रही है। मैं अभी आपको इसके लिए कुछ एक्सरसाइजेस भी बताने वाला हूँ। इन सारी बातों को मैं अपने आगे वाले चीज़ों में कनेक्ट भी करूँगा ताकि ऑडियंस और भी ठीक से समझ सके इस चीज़ को। फिर मैंने कहा था आर्टिकुलेटर।
आर्टिकुलेटर जो सारी चीज़ों को
जब भी चीज़ें आप आर्टिकुलेट करते हो यानी बोलते हो, अब आप मैं एग्जांपल लेता हूँ दिवाली।
बोलते हो।
दिवाली पे आपने कभी बिजली बम फोड़ा है?
बहुत बार।
बहुत बार। बिजली बम को जब आप जलाते हो, जिस मजाक मजाक में किसी के पास भी छोटा सा बिजली बम, तो जब आप आग लगाते हो उसके अंदर तो आप सोचते हो अब फटेगा, अब फटेगा, अब फटेगा,
हम्म। सस्पेंस ही कर देता वो।
और वो कहता है कि मैं तो नहीं फटूंगा।
मैं नहीं फटूं।
तो सब कुछ था उसके अंदर, बारूद भी था उसके अंदर, माचिस भी हमने लगाई, उसको हमने सप्लाई भी दी, हमने उससे प्रार्थना भी करी कि भाई फट जा, बट उसने कहा नहीं फटूंगा।
बारूद एंड ऑल कि भाई फट जा। नहीं,
तो इसका मतलब सब कुछ दिया आपने, आपने पावर सप्लाई भी दी, ऑक्सीजन भी दिया उसको, आपने रेजोनेट भी की, आपने वाइब्रेट भी करी, उसको हाइजीन भी किया, बट जैसे ही वो लिप्स तक आई, आपकी जो वैल्यूएबल चीज़ें थी वो लिप्स तक आई, आपको उसको आर्टिकुलेट करना ही नहीं आया, शब्दों में कन्वर्ट करना ही नहीं आया।
सही बात, करना ही नहीं आया।
समझ रहे हो आप?
हम्म
इसीलिए मैंने आपसे कहा था कि don't say कि आप बोल नहीं पा रहे हो, आप बोल पा रहे हो, पर कहाँ प्रॉब्लम आ रही है आप उसको रिलेट करो अपने इस पर्टिकुलर 4 कैटेगरी से।
हम्म 4 कैटेगरी से।
This is very important.
Exactly.
So I think आपको ये चीज़ क्लियर हुई होगी,
क्लियर नहीं, काफ़ी कुछ समझ में आया कि अब तक तो हम सोचते हैं कि बस मुंह खोला हमने बोलना स्टार्ट कर दिया, but the way really that's nice.
right?
बढ़िया बताया आपने, जो भी बायोलॉजिकल फैक्टर्स आपने बताए मोस्टली हमें नहीं पता होते हैं, बट थ्रू your like आपने जिस तरीके से एक्सप्लेन किया है काफ़ी हद तक हमें समझ में आया। राघव जी, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन ये है रिलेटेड टू this कि ह्यूमन है हम और बहुत सारी वॉइस हम सुनते हैं, बट हम एक्चुअल में कितनी सारी वॉइस निकाल सकते हैं?
ओके, ये इसी तरीके का क्वेश्चन है कि जो भी हम सुनते हैं वो सब कुछ हम ट्राई कर सकते हैं।
ओके।
लाखों वॉइसेस हैं, हज़ारों तरीके हैं, और हर इंसान अपने हिसाब से उसको ईजाद करता है, यानी इनोवेट करता है।
इनोवेट करता है।
बट मैं आपको बताऊं, अगर हमें इसको और एक्साइटिंग वे में समझना है ना, तो हमारे आसपास बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं और हम खुद कर रहे हैं और हमें एहसास नहीं है कि वो एग्जैक्टली क्या है।
Okay, that's interesting.
right.
<laughs>
Right. अब जैसे मान लीजिए आप गाना गाते हो, तो कोई भी गाना आप गा रहे हो बट आप उस तरह नहीं गा पा रहे हो, तो आप मजबूरी में क्या करते हो, हमिंग करते हो।
हाँ। ओके। ओके। वॉइस का
अब आप मान लो नेक्स्ट मैं बताऊं तो गिगल, ज़्यादातर ये वैसे लड़कियां करती हैं।
गीगल। ओके।
जैसे आपने सुना होगा कि विस्परिंग होती है ना, पहले चलो विस्परिंग ले लेते हैं। मान लो किसी लड़की ने किसी दूसरी लड़की के कान में कुछ कहा जो कि वो चाहती है कि किसी को ना पता चले, पर कंट्रोल नहीं होता, उसके बाद में वो क्या करते हैं, <laughs> इस तरीके की वॉइस आती है, तो आपको पता लग जाता है अरे यार ये आपस में कुछ सीक्रेट बात कर रहे हैं या कुछ बात कर रहे हैं।
हम्म। ना पता चले। हम्म। हाँ, बहुत कॉमन देखा है। हम्म।
तो whispering is also producing your voice in a light volume.
हाँ, Light volume.
Hi Chandu, क्या हो रहा है, Like that.
Okay. Okay.
And उसके बाद में जो <laughs>
हम्म
this kind of voice, तो आप इसकी भी टर्म है। विस्परिंग तो सबने सुना है, राइट?
हम्म।
विस्परिंग के बाद अगर आप इस चीज़ को बोलते हो तो that is also having a term. यही मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि ठीक है, हमने तीन तरीके की चीज़ें समझी।
ओके।
अब नेक्स्ट is sniffing. Sniffing में क्या होता है, आपने देखा होगा कि डॉगीज कुछ कुछ सूंघना होता है,
इसमें
This is also voice. अभी कहाँ से आ रही है आप सोचो, हमारा ये पूरा पार्ट नेजल से लेके, ठीक है, और यहाँ तक it is working and the power supply जो मैं बता रहा था आपको, एक्चुएटर, वहाँ तक वो जा रही है।
या working.
This kind of voice, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं? स्निफ।
स्निफ।
ये हमने एक चीज़ और समझी। अब आप देखोगे कि एक होता है स्लर्प। स्लर्प मतलब जैसे आपने खाना खाया और किसी ने खाना नहीं खाया है, तो खाना खा के तो ठीक है नॉर्मल हो जाओगे आप, बट जिसने खाना नहीं खाया वो क्या करेगा, और उसको भूख लग रही है और बहुत टेस्टी खाना सामने पड़ा है, तो this kind of voice will come.
ठीक है। Okay.
इसको बोलते हैं स्लर्प।
स्लग।
एक है पैंट, PANT, वो पहनने वाली पैंट नहीं, PANT pant, और ऑब्लिक गैस्प, GASP।
ओके।
अब उसके अंदर क्या होता है, आप मान लो कभी टायर्ड हो जाते हो, बहुत ज़्यादा टायर्ड हो जाते हो, आप क्या करते हो, जिम से आ रहे हो, कोई ओवरलोड लिया हुआ है आपने, तो जब भी आप इनहेल एंड एक्सहेल करो उस साउंड को हम बोलते हैं गैस्प, ठीक है।
Okay, gas.
अब आपको मुझे लगता है ये चीज़ें याद रहेंगी।
जी एक्चुअली राघव जी, ये चीज़ें हमारी डेली लाइफ में हो रही हैं, बट आज नेम पता चलेगा उनके, जो कि बहुत ज़रूरी है।
Okay okay,
So that's really nice. मतलब कि हमारे पास स्निफिंग है एंड हम्प है जो हम करते हैं, और एक आपने बताया था ना जब खाने को देख के टेस्ट का था स्लर्प, ये बहुत करते हैं हम।
slurp, right. So यही मैं आपसे कह रहा हूँ कि अगर हम ऑब्जर्व करें और इन टर्म्स के बारे में पता हो तो we can definitely observe the things, right.
<laughs> और हमारे व्यूअर्स भी करते होंगे इस चीज़ को डेली लाइफ में।
सभी करते हैं।
<laughs> It's a common. Okay, बहुत ही बढ़िया आपने बताया, क्योंकि आज हमने टेक्निकल टर्म्स समझे इसको कि अब कह सकते हैं ये स्निफ कर रहा है, ये ब्लॉक कर रहा है। एंड स्पीकर बनने के लिए और अच्छा कम्युनिकेटर बनने के लिए क्या क्या हमें करना चाहिए, क्या क्या हेल्प करनी चाहिए अपने आप की, जिससे हम अच्छा एक स्पीकर बन सके, कम्युनिकेटर बन सके। इसकी भी बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट्स रहती हैं, क्योंकि हमारी कमियां ही नहीं पता चलती हमें।
ओके ना है, that is the entirely different thing. सबसे पहले बहुत सारे मैंने लोग देखे हैं जो कहते हैं कि you should be very confident amongst the audience, you should be that way on the stage and all. मुझे सबसे पहले ये समझ में नहीं आता कि कंटेंट क्या है उनके पास, what to speak.
okay,
अगर आप कॉन्फिडेंट होकर स्टेज पे चले भी जाओगे तो क्या होगा?
क्या होगा?
कुछ नहीं होगा ना। You must have a vocabulary.
Exactly.
अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। मान लीजिए आप युद्ध करने गए, ठीक है, अब तो खैर आजकल युद्ध नहीं होता, लड़ाइयाँ होती हैं <laughs> ठीक है, बट मैं पुरानी बात लेके चलता हूँ।
ओके। नहीं होता। पुरानी बात।
युद्ध हो रहा है, अब दो सेनाओं के बीच में युद्ध हो रहा है, दोनों के राजा बिना अस्त्र शस्त्र के चले गए, या दोनों नहीं गए, चलिए आप चले गए।
तो क्या आप पिट के नहीं आओगे?
अरे बिल्कुल, वो मतलब गिर गिरा के आ जाएंगे हम।
तो अब आप खुद सोचो कि what words are, the value of the vocabulary is that आपको एक बिना वेपन्स के आप लड़ने जा रहे हो, It's like that.
हम्म।
तो कितने भी आप कॉन्फिडेंटली लड़ने जाओ, हारना ही है आपको, राइट।
हाँ, हारना ही है, डेफिनेटली हारना।
तो कंटेंट मीन्स कंटेंट नहीं होता, content means the connection between the concept.
Concept.
वो कैसे बिल्डअप होगा? वर्ड्स के थ्रू।
ओके।
तो words should be there, that is the main thing. Second, जो आर्टिकुलेटर लास्ट स्टेप मैंने आपको बताया था, सारी कहानी वहाँ जाके फंसती है।
ओके।
आप देखेंगे बार बार मैं उसी साइंटिफिक रीजनिंग पे आ रहा हूँ।
हम्म।
देखिए, होता यह है कि जब आपकी प्रोनाउंसिएशन क्या होता है, जब आप उच्चारण, जिस उच्चारण बोलते हैं, जब वो ठीक होता है आपका तो बात बन जाती है।
उच्चारण।
फिर मॉड्यूलेशन, किसी भी चीज़ का जो ग्राफ है वो ऊपर और नीचे ट्रैवल कराने की कला, that is the second step.
मॉडल।
Third is the clarity, clarity of voice. अब मैं थोड़ा बैकग्राउंड में लेके जाना चाहता हूँ। हो सकता है हमें कुछ ऐसे भी स्टूडेंट्स देख रहे हों जो ऑलरेडी अब अभी स्कूल में संस्कृत पढ़ रहे हैं।
हम्म।
जब हम संस्कृत पढ़ रहे थे स्कूल में तो मैंने तो बहुत लोगों के दरवाजे खटखटाए कि मुझे कोई ये बता दे कि मैं ये पढ़ क्यों रहा हूँ।
अच्छा, पढ़ क्यों रहा हूँ।
तो ठीक है, अवेयरनेस नहीं थी उस टाइम पे, बट आज हमें डेफिनेटली गिल्ट महसूस होता है कि काश, खैर मुझे स्पेशली कि काश संस्कृत हम लोगों ने ठीक से पढ़ी होती।
ओके।
देखिए, शुद्धि जो वाणी की है ना, जो हम टंग की बात करते हैं, वो बड़ा क्लियर होना चाहिए।
हम्म। ओके या।
आपके लफ्ज़ या जो आपके शब्द हैं वो बिल्कुल क्लियरली आपके मुंह से निकलने चाहिए, क्योंकि जब तक आप क्लैरिटी के साथ बोलोगे नहीं, लोगों तक वो बात पहुंचेगी नहीं। Now my point is कि मैं चाहता हूं कि आपको मैं कुछ एक एक्सरसाइजेस के बारे में बताऊं जिससे हम ये ठीक कर सकते हैं on the spot, right?
ओके। okay, ये हो पॉसिबल है?
बिल्कुल पॉसिबल है, क्योंकि कुछ एक्सरसाइजेस हैं, हालांकि शुरू में आपको टफ लगेंगी, बट धीरे धीरे करके आप इस चीज़ को ठीक कर सकते हैं।
अरे that's great. कर सकते हैं।
एक एक्सरसाइज है, अगर आप बोलना चाहें तो बोल सकते हैं, ललानी ललेनी,
हम्म। ललानी ललिनी।
ललानी ललेनी, ललानी ललेनी, ललानी ललेनी।
ललानी ललिनी लल। <laughs> इस लाइक थोड़ा सा टाइम इसमें लगेगा।
नहीं हो रहा है ना? देखिए, टाइम तो लगेगा, बट इसको समझना ज़रूरी है कि क्यों था ये।
अच्छा हाँ।
मैंने क्या किया, ललानी ललेनी, अब ले को मैंने सिर्फ इस पूरे सेंटेंस में डबल जब मैं चल रहा हूँ तो मैंने सिर्फ ले चेंज किया है, और देखिए दिमाग कैसे कंफ्यूज हो गया।
ललान। हाँ, कंफ्यूज हो गया।
एक छोटी सी चीज़ थी पर कंफ्यूजन थी।
कंफ्यूजन थी।
इसी कंफ्यूजन को बार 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 जब आप सहते हो तो आपके दिमाग को पता लग जाता है कि नहीं, ये चीज़ मुझे अपने प्रोग्रामिंग में फिट कर लेनी है।
फिट कर।
That is called registration of the new input.
Okay.
कि कोई भी नई चीज़ आपके जब घर में आती है तो आपको एडजस्ट करने में टाइम लगता है।
कोई पड़ोस में नया आता है तो आप पहले देखते हो, जांचते हो, परखते हो, यही होता है।
हम्म।
दिमाग के साथ भी ऐसा ही है।
ओके।
तो ये मत समझिए कि आपके लिए मुश्किल है या आपके लिए आसान है, ये सोचिए नया है, टाइम लगेगा।
नहीं,
अब एक और चीज़ है, मैं आपको एक नया कॉन्सेप्ट बताता हूँ। एक एक्सरसाइज है माबुलम फाबुलम, मामुलम फाबुलम।
मैं एक बार ट्राई करूँ।
बिल्कुल प्लीज़ रिपीट करना है, मामुलम फाबुलम, मामुलम फाबुलम, मामुलम फाबुलम, इस तरीके से।
मैं पहले एक बार करूँ।
हाँ हाँ प्लीज़ प्लीज़
माबलम फाबलम।
रिपीट।
ओके, माबलम फाबलम, माबलम फाबलम, माबलम फाबलम, माबलम फाबलम।
हाँ अभी क्लियर नहीं आ रहा है, देखिए क्यों नहीं आ रहा, रीज़न है।
अच्छा,
अब साइंस लॉजिकली जाते हैं।
लॉजिकली मा
जब मैं बोलता हूँ माँ माँ, बोला मैंने माँ, अब आप देखेंगे मामूलम फाबुलम, मामूलम फाबुलम, मामूलम फाबुलम। तो माँ is head voice, it's going up in the head, and फा is the chest voice, right.
मा फा। हाँ, चेस्ट से थोड़ा, हाँ।
एक हल्का सा रेजोनेंस से गूंज क्रिएट हो रही है चेस्ट में आपके।
हम्म।
सो ये वॉइसेज हैं, आपको ये समझना पड़ेगा कि where it is hitting in the body. जैसे आप मान लीजिए कुछ टंग ट्विस्टर्स की बात कर रहा हूँ, तो एक टंग ट्विस्टर्स और मैं बता देता हूँ आपको, ठीक है।
अच्छा।
तो बाडा का पाडा का बोडोगो पोडोगो बुडुगु पुडुगु बीडिगी बीडिगी पेडेगे पेडेगे, राइट।
सर,
अब नेक्स्ट एक्सरसाइज मैं स्पेशली देना चाहता हूँ उन लोगों के लिए जिनका सा और शा क्लियर नहीं है।
सर एक बात बताइए, मेरा भी क्लियर नहीं है।
<laughs> होता है कई कई जगह पे और कई लोगों के साथ ऐसा प्रॉब्लम है।
हाँ।
साथ में उत्तरांचल की साइड पे, जो बिहार साइड है, मैं अपने वहाँ के दोस्तों को ये मेरी तरफ से एक गिफ्ट है, पर चूँकि ये बहुत बड़ी चीज़ है, आप इसे प्लीज़ प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा।
हाँ, बिहार साइड से है। हम्म।
मैं बहुत सिंपल करके दूंगा, 3 महीने में आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, that is my guarantee to you. और 3 से 4 दिन के अंदर अंदर आपको इसके अंदर असर महसूस होने लग जाएगा, that is also my guarantee to you. तो देखिए होता क्या है, एक एक्सरसाइज है, there is हमारी प्रॉब्लम क्या चल रही है, सा और शा की, सा और शा की।
सा और सा की
तो हमारी एक्सरसाइज में भी सा और शा ही होगा। तो रूल है कि हमें सा और शा ही बोलना है। अब मैं आपको रूल के पीछे की एक मैथमेटिक्स भी बता दूंगा इसके बाद, ताकि आपके लिए ईजी हो जाएगा।
इजी हो जाए।
सा सा शा शा, साशा साशा, साशा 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 सा, शा सा शा सा शा सा शा।
एक बार ट्राई करूँ मैं। <laughs> बहुत इंटरेस्टिंग सा लग रहा है।
प्लीज़
एंड व्यूअर जो आप देख रहे हैं, प्लीज़ आप भी ट्राई कीजिएगा। सा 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 सा। ओके, सा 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 सा। Am I right?
ये बिल्कुल ही चेंज हो गया है।
<laughs>
<laughs> तो दोबारा से मैं थोड़ा सा बोलूँगा नहीं, पर मैं आप इसको समझाऊंगा। Let's go deeper into the exercise.
Okay, exercise.
<clears throat> आपको अगर ये शुरू में नहीं बोलना है तो आपको शुरू में लिख लेना है। लिखना क्या है, 1 1 2 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2।
Okay.
मैं दोबारा बोल रहा हूँ, 1 1 2 2 1 2 1 2
1 1 2 2 1 2 1 2
1 2 1 2 1 2 1
1 2 1 2 1 2 1
2 1 2 1 2 1 2।
2121212।
अब 1 की जगह आपको सा रखना है और 2 की जगह शा रखना है, राइट।
ओके, शाह रखना है।
आप इसको कॉपी पे नोट कर लीजिए,
दोस्तों आपके लिए एक बहुत ही अच्छा गिफ्ट राघव जी की तरफ से आया है और इस इजी, मैंने अभी ट्राई किया।
आप कर लेंगे। देखिए कोई भी कर लेगा, मैंने वही कहा ना, कोई भी नई न्यू इनपुट जब रजिस्टर होता है तो वो आपके कॉन्शियस और सबकॉन्शियस माइंड को हिट करता है।
टाइम लेता है, हिट करता है,
अगर आप इसको प्रेजेंस ऑफ माइंड अगर आपका इस चीज़ को सुनने में है अभी, अगर आप इस चीज़ को ध्यान से सुन रहे हो तो ये कहीं ना कहीं आपके सबकॉन्शियस माइंड में जा चुका है। अब क्योंकि आप इसे लिख लोगे और फिर आप लिख के पढ़ोगे तो आपके विजुअल्स में भी आ जाएगा वो, राइट।
विजुअल्स में भी आ जाएगा जो ज़्यादा।
विजुअल्स में आ जाएगा तो वो पक्का हो जाएगा। फिर आप जब इसको बार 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 बोलेंगे तो it will be very good for you. So that these are the exercises which really I want to tell.
Like seriously Raghav ji, और मुझे प्लस व्यूअर्स को भी बहुत अच्छा लगा होगा इन एक्सरसाइज को जान के, क्योंकि डेली लाइफ में हम करते हैं बट इसके थ्रू हम और अच्छा कर सकते हैं। सो बहुत ही अच्छा आपने बताया। और आपने जो टंग ट्विस्टर बताया था, क्या कौन सा था वो?
बाडागा पाडागा बोडोगो पोडोगो बुडुगु पुडुगु बीडिगी पीडिगी बेडेगे पेडेगे।
पादका
<laughs> You can try it later और बहुत अच्छा आप कर लेंगे क्योंकि ये हर कोई कर सकता है।
नहीं, ये बहुत इजी भी और इंटरेस्टिंग भी है, बहुत मज़ा आएगा क्योंकि हम सब अट्रैक्टिव दिखना चाहते हैं। आप देखेंगे कि अट्रैक्शन हमें चाहिए, अट्रैक्टिव होना हमें पसंद है, ड्रेसिंग एंड ऑल सेम है ना। हम अपनी स्पीच को अट्रैक्टिव कैसे करें, एक मतलब कहते हैं ना चार्म परफॉर्मेंस, और बहुत बढ़िया बोला इन्होंने, तो उसको कैसे करें, उसको पॉलिश कैसे करें और अच्छे तरीके से।
देखिए, voice modulation is the best part for that. Voice modulation, आप अपने नाम को बोलेंगे अगर, तो आपको मैं एक बहुत अच्छी बात बताता हूँ वॉइस मॉड्यूलेशन के पार्ट से पहले।
Voice modulation, okay,
आप अपने इस हाथ को उल्टा करके अपनी चिन के नीचे रखिए and it should be like pressure.
like that
Viewers को भी ये चीज़ देखने को मिलेगी, राइट।
देखने को मिलेगी, सही बात।
It's Chandra
Chandra Prakash
Prakash. कितनी बार आपकी चिन नीचे गई?
3 बार।
तो आप अपने जो नाम को तीन जगह पे एम्फेसिस कर सकते हैं, चंद्र प्रकाश, चंद्र प्रकाश, ठीक है।
ओके ओके, it's nice.
अब Right, अब मॉड्यूलेशन का मतलब क्या है? मॉड्यूलेशन का मतलब ये है विभाजित कर लेना।
विभाजित कर
जो कोई वर्ड अगर बड़ा है या लंबा वर्ड है उसको आपने तोड़ लेना है, that is modulation. Modulation के अंदर कुछ और चीज़ें भी आती हैं, that is that जो मैंने आपको लेसन दिया है वो सिलेबल का है।
सिलेबल,
सिलेबल होता है जिसे हम संस्कृत में पढ़ते थे संधि विच्छेद, दो चीज़ों को तोड़ना और उसको जोड़ना, राइट।
हाँ, तोड़ कर जोड़ना,
तो उसका विभाजन जो मैंने बताया आपको, ये तीन चीज़ें हैं, तीन जगह विभाजित हो रहा है आपका नाम, राइट। एक देखिए, मॉड्यूलेशन एंड सिंगिंग को भी हम अपने बात में रख रहे हैं, तो मुझे लगता है हमारे सभी लोग इससे वाकिफ़ होंगे कि हमने सुना है नाम लेजेंड का, और वो कौन है?
या
जगजीत सिंह साहब।
जब मैं उनका नाम लेता हूँ तो सिरन होती है, क्योंकि उन्होंने इस जीवन में कुछ बहुत दिल से गाया है और जब भी उनको सुना है तो बहुत अच्छा लगा है।
दिल से गाया।
पर क्या आपने एक चीज़ नोटिस करी है कि उनका एक भी गाना हाई नोट्स पे नहीं है?
ओके।
माइंड my words, जो चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ शायद इस तरफ बहुत कम लोगों का ध्यान गया हो, लोगों को समझने में हेल्प होगी कि exactly octaves, scales, pitch, modulation कितनी वास्ट है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनसे जो कहते हैं यार हमें हाई नोट्स पे गाना है, कुछ कहते हैं हमें लो नोट्स पे गाना है। Don't go with high and lows, go with your own capabilities कि आप कहाँ गा सकते हो, राइट।
कहाँ गा सकते हो?
अब मैं एग्जांपल अपना पूरा करता हूँ। जैसे आपने जगजीत सिंह साहब को सुना है, वो ज़्यादातर हाई नोट्स पे नहीं गाया उन्होंने, और मुझे नहीं पता, मेरे को एक्चुअली कोई गाना ऐसा नहीं मिला जो उन्होंने हाई नोट्स पे गाया हो।
नहीं गा।
पर क्या आपने एक और नाम सुना है कैलाश खेर साहब का?
हाँ, उनके तो बहुत सारे फेमस अच्छे अच्छे गाने।
क्या आपने उनका कोई गाना लो नोट्स पे गाते हुए उनको सुना है?
अभी तक तो नहीं सुना मैंने।
पर दोनों ही लेजेंड्स हैं, कमाल की बात यह है।
या that's a fact.
That's a fact,
दोनों ही लेजेंड्स हैं, एग्जैक्टली।
राइट. तो एक लो नोट या एक मिडिल ऑक्टेव को पिकअप करके अपने जीवन भर उन गानों को गाने के बाद भी लेजेंड बन सकता है, और एक इंसान हाई ऑक्टेव या हाई नोट्स पे गा के भी लेजेंड बन सकता है।
बन सकता है, बन सकता है।
सो मेरा मैसेज सिर्फ यही है कि अपनी कैपेबिलिटीज़ में रिफाइनिंग करिए, रादर देन दूसरों को देखकर उन तक पहुंचने की कहानी होनी चाहिए, वो बिल्कुल नहीं होना चाहिए।
रिफाइनिंग कर, ना कि कर।
So that's my point.
ये बहुत बढ़िया बताया आपने पॉइंट को।
आप नोटिस करिएगा इस चीज़ को तो you will get to know,
दोनों ही legends और हम दोनों को ही सुनते हैं और दोनों की स्टाइल अलग है, कोई लो पे है कोई हाई पे है।
right.
So viewers, ये आपके लिए था कि किसी को आप डायरेक्टली और ब्लाइंडली फॉलो मत करो, सोच समझ के और अपनी कैपेबिलिटी के हिसाब से फॉलो करो।
Right.
That's really nice. Okay,
हैं अपनी वॉइस को अट्रैक्टिव बनाने की। तो अब मेरा आपसे एक सवाल है, और जो भी लोग हमें देख रहे हैं उनसे भी एक सवाल है मेरा। आप मुझे बताएं कि लास्ट टाइम लाइफ में आपने अपनी टंग से अपने पूरे माउथ के हर हिस्से को कब टच किया था?
ये <laughs> थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो गया क्वेश्चन, क्योंकि ऐसा हम करते हैं पर पता नहीं चल पाता।
एक्चुअली टास्क बड़ा इजी है, पर हम लोगों ने कॉम्प्लिकेटेड किया हुआ है।
हाँ, किया हुआ है।
देख रहे हैं आप कितना सिंपल सा काम है कि हमें अपनी टंग को अपने पूरे माउथ में टच करना है। उसका इफेक्ट क्या आएगा? उसका इफेक्ट ये आएगा कि आपकी जितनी भी मसल्स हैं या जितने भी कनेक्शंस हैं, जितने टिश्यूज़ हैं, एक तो सब एक्टिवेट हो जाएंगे, दूसरा, सब स्ट्रेंथन हो जाएंगे यानी मजबूत हो जाएंगे।
मजबूत हो जाएंगे,
हमें अपने माउथ को यूज़ करने में जब ज़्यादा चिल्ला के बोलते हैं दर्द होता है, राइट, होता है, ऑब्वियसली होगा।
दर्द होता है, हाँ
तो इस चीज़ को हम ठीक कर सकते हैं। डेली डेली एक छोटी सी 2 मिनट की एक्सरसाइज है, 1 मिनट की एक्सरसाइज भी तो कर सकते हैं।
हाँ,
पहले तो सबसे पहला स्टेप ये है। दूसरी चीज़, आपकी वॉइस की tone should be very correct, ठीक है।
tone
वॉइस मॉड्यूलेशन का पार्ट है टोन। मॉड्यूलेशन को पहले आप समझें कि मॉड्यूलेट करना यानी उतारना और चढ़ाना, up and down.
चढ़ाना, up and down,
उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? पॉजेस।
पॉजेस।
आपने देखा होगा कई लोग सोचते हैं, अट्रैक्ट हो जाते हैं उन लोगों से जो बहुत जल्दी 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 बोलते हैं, इतना तेज़ कैसे कोई बोल सकता है।
कैसे बोल सकते हैं,
ठीक है, people are speaking fast, but उनकी पहले आपको ये समझना है कि आपकी सबसे कमांडिंग लैंग्वेज कौन सी है। हिंदी है, इंग्लिश है, मराठी है, तेलुगु है, तमिल है, व्हाटसोएवर, राजस्थानी है, मारवाड़ी है या गुजराती है, एनी लैंग्वेज।
जो उनसे भी आप गुजराती है,
आप सबसे पहले उस लैंग्वेज को पिकअप करिए जिस पे आपकी पूरी कमांड है, राइट।
पूरी कमांड है,
उसके बाद में पॉजेज बहुत ज़रूरी हैं। तेज़ चलने से ज़्यादा चलते रहना ज़रूरी है, क्योंकि फिर आप थक जाओगे।
ज़रूरी है, थक जाओ, सही बात।
इनिशियली जब आप एक्सरसाइजेस कर रहे हो, आप चीज़ों को समझ रहे हो, तो आपको जल्दी जल्दी नहीं जाना है, धीरे धीरे जाना है। तो पॉजेज आप सबसे पहले लीजिए। पॉजेज कैसे लेंगे? मान लीजिए मैं आपको कहता हूँ कि Chandu, what you are doing, right. अब आप इसमें पॉजेज चेंज कर दीजिए। Chandu what you are doing,
Okay,
Chandu what you are doing, Chandu what you are doing.
that's really
आप देख रहे हैं कि वॉइस मॉड्यूलेट करने में जब मैं जहां पॉज दे रहा हूं, मेरी इमोशंस, मेरा मैसेज कन्वे करने का जो एक तरीका है, वे है, वो भी बदल रहा है और समझने वाले को भी कुछ और समझ में आ रहा है, राइट।
pause दे रहा हूँ, वे है, और समझ में आ रहा है,
ये मैंने बहुत छोटा सा एग्जाम्पल दिया है। आप अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इसको अप्लाई करके देखिए, आपको पता चल जाएगा कि एक पॉज इधर का उधर होते ही शब्द का मतलब बदल जाता है,
होते ही मदद, इमोशंस भी इवन चेंज हो जाते हैं,
इमोशंस भी चेंज हो जाते हैं। तो मैंने तो एक ही चीज़ सीखी है कि ज़्यादा बोलने से अच्छा है लिमिटेड बोलिए, पर उतना बोलिए जितने से आपको आपका मैसेज कन्वे हो जाए, राइट।
फायदा कन्वे हो।
तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी। That is called the modulation. मुझे लगता है ज़्यादा इसमें अगर हम जाएंगे तो बहुत बड़ा एक टॉपिक है, मैं ज़्यादा लेना नहीं चाहता।
हाँ, सो दोस्तों इस तरीके से आप अपनी वॉइस को अट्रैक्टिव कर सकते हैं, the way you attract your voice. So modulation is the biggest part. और but हमने छोटे से लेवल पे उसको काफ़ी हद तक कवर भी किया है।
It's a big part and it's very important.
सो I hope मेरे व्यूअर्स को काफ़ी हद तक इसमें सॉल्यूशंस मिले।
मिलेंगे एक्चुअली। देखिए, कई लोगों के साथ एक प्रॉब्लम और भी है। जो लोग हमें देख रहे हैं ना, वो कई लोग बहुत धीरे बोलते हैं, उनसे तेज़ बोलने का या तो उनका मन नहीं होता है, बोला नहीं जाता।
धीरे बोल, हाँ, बोला नहीं जाता,
there are things, preferences भी होती हैं एंड कुछ मिजरेबिलिटीज़ भी होती हैं।
मैं उनके लिए एक बात बोलना चाहता हूँ। जैसे आपको अगर दिक्कत आ रही है तो डेली बेसिस पे आप एक काम करिए, जैसे आपने बोलना है 1 to 10 तक, जो आप 1 बोलेंगे सबसे नीचे वाले नोट पे बोलेंगे 1 2 3 4 5 6 7।
ओके
अब 10 तक आपको इसको बोलना है घर पे।
ओके,
आपको हर नंबर पे अपनी वॉल्यूम बढ़ा देनी है।
बढ़ा दें, अब करना है एक लेवल
इससे क्या होगा कि आप जब लाउड बोलेंगे, जितना वेटेज एक शब्द को चाहिए उतना अगर उसको नहीं मिला तो उसका असर खत्म हो जाएगा।
खत्म हो जाए।
तो ये भी एक प्रॉब्लम है। You need to be loud enough to communicate well, to convey your message completely.
well,
कई बार लोग होते हैं कि बात करते हैं कि यार मैं वहाँ जा रहा था, तू क्या कर रहा है? अब वो लास्ट का जो शब्द है वो खा जाते हैं।
खा जाते हैं, जैसे लाइक
इससे क्लैरिटी का इशू क्रिएट होता है।
इशू होता है
जब आप एक शब्द में उतनी एनर्जी नहीं डालते जितनी उसको चाहिए, तब आपकी बात उस लेवल तक नहीं पहुंच पाती।
चाहिए और अधूरी रह जाती है।
स्टेज पे एंकर्स के लिए ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं, clarity of voice, voice modulation, as well as many things which I have told you. These all points are very important. इसके ऊपर अगर कुछ डिटेल में बात करनी होगी तो फिर कभी फुर्सत में बैठ के बात करेंगे।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि हमें टाइम का भी थोड़ा सा ध्यान रखना है, हमारे व्यूअर्स का भी ध्यान रखना है।
जी बिल्कुल।
एक लास्ट बट not least, जब हम जिम जाते हैं तो ऐसा होता है कि 3 महीने बाद हमारे इम्प्रूवमेंट दिखने लगता है हम सबके अंदर, बट हमें तो दूसरे दिन ही फील होने लगता है वो जिम जा रहा हूँ, एक्सरसाइज कर रहा हूँ, मज़ा आ रहा है। सेम है जब हम अपनी वॉइस की एक्सरसाइज करें, सो इसमें बेटर रिजल्ट्स हमें कैसे दिखे और इसमें और हम और अच्छा कैसे करें इसको बेटरली।
देखिए, मैं कुछ एक्सरसाइज बताता हूँ आपको। एक्सरसाइज तो खैर मैंने सारी बताई हैं, मैं आपको एक पॉइंट देता हूँ इस पर, एक लॉजिकल पॉइंट देता हूँ।
पॉइंट।
ज़्यादा से ज़्यादा जिस तरीके से आप बोलना चाहते हैं उन लोगों को ऑब्जर्व करिए।
ओके।
अब लोग तो जनरली नहीं मिलते हैं, अब कहाँ जाके ढूंढेंगे आप, है ना, आपके पास काम बहुत है। देखिए, मान लीजिए किसी को अपनी इंग्लिश सुधारनी है तो go to the English news channels, Hindi means Indian based domestic channels, मतलब मैं BBC news की बात नहीं कर रहा हूँ जिसमें accent का यूज़ नहीं होता है।
News channel. Okay. No नहीं होता।
आपको इंडियन चैनल्स देखने हैं, ठीक है। उन चैनल्स पे आप जाइए, आप रिपोर्टर्स को जिस तरीके से वो बात कर रहे हैं आप ज़रूर देखिए।
ओके।
वो अपनी वॉइस को मॉड्यूलेट भी कर रहे हैं, वो कंटेंट पे भी ध्यान दे रहे हैं, अपनी क्लैरिटी पे भी ध्यान दे रहे हैं और अपने मैसेज को कन्वे भी कर रहे हैं।
हम्म
Second thing, start listening to music. Singing में थोड़ा सा चेंज हो जाता है, शब्द के मीनिंग के अकॉर्डिंगली उसकी एनर्जी बदल जाती है। गाने में आप देखेंगे कि गाना सुंदर तब लगता है किसी ने बादल कहा तो हवा कहा या पानी कहा, तो उस तरीके का ख्याल रख के इंसान उस चीज़ के सुर लगाता है, राइट।
हम्म
आप अगर कोई गाना ले लें, मान लीजिए लग जा गले ले लेते हैं आप, तो लग जा गले में आप स्टोरी देखिए लग जा गले की, एक गर्ल कह रही है लग जा गले कि फिर ये मुलाकात हो ना हो, बात हो ना हो, तो एक अफसोस दिख रहा है और एक चाह भी दिख रही है एट the same time.
हम्म हम्म। हो ना। हम्म।
अगर हम इस चीज़ को उस चीज़ की तरह ना गाएं तो वो गाने की वैल्यू ख़त्म हो जाएगी ना।
हाँ।
तो जब आप गाना सुनते हैं तो उसके मीनिंग के हिसाब से शब्दों को चुना जाता है।
सब तो कुछ नहीं।
अब जैसे मान लीजिए गाना है, लग जा गले के फिर ये हंसी रात हो न हो।
हम्म।
अब क्या हो रहा है, सुर चेंज हो रहे हैं, वॉइस मॉड्यूलेट की जा रही है।
चेंज हो रहे हैं। हम्म।
शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो न हो। अगर आप एनर्जी नहीं दोगे उस सुर को या उसको मॉड्यूलेट नहीं करोगे, वो अफसोस ही नहीं दिखेगा, क्या फ़ायदा।
सोच ही नहीं दिखेगा, वो फील ही नहीं आएगा उस
That is modulation, that is voice, that is singing, that is speech, everything is correlated.
Correlated।
But we need to keep these things separated while understanding properly. That's all.
Okay, काफ़ी कुछ आपने बताया और मुझे तो बहुत इंटरेस्ट आया, काफ़ी कुछ चीज़ें सीखी, क्योंकि अब तक हम चीज़ें जानते थे पर उनका प्रॉपर नेम नहीं पता था। एंड मॉड्यूलेशन का जो आपने बताया, seriously that's all like.
Modulation, आपको वो साशा वाली एक्सरसाइज करनी है और अपने जितने भी लोग हैं उन सबको करानी है।
हाँ, करानी है।
<laughs> It's very important, right.
Exactly.
मुझे बताइएगा फीडबैक, अगर आपको फीडबैक मिलते हैं इससे रिलेटेड, क्योंकि ये एक्सरसाइज मैंने बहुत सोच के क्रिएट करी है और अगर इससे किसी का बेनिफिट होता है तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा।
है कि जो डायनामिक प्लीजेंट पर्सनालिटी हमारे पास दोबारा आए और आप देखें तो प्लीज़ कमेंट करें। एंड वन मोर थिंग कि एंड में आपकी सिंगिंग सब बहुत अच्छी है, जब भी तो आप Singer हैं। सो नेक्स्ट वीडियो अगर आप सब चाहते हैं कि हमारा सिंगिंग से रिलेटेड बने, सिंगिंग टिप्स से रिलेटेड बने, सो प्लीज़ कमेंट करें और देखते रहें हमारे इस चैनल को।
national khabar, सब पर नजर।